साथियों, योग से हमें वो आत्मविश्वास और मरोबल भी मिलता है, जिससे हम संकटों से जूच सकें और जीत सकें. योग से हमें शान्ति मिलती है, मानसिक शान्ति मिलती है, संयम और सहन सक्ति भी मिलती है. स्वामी विवेकारन जी कहां करते थे? एक आदर्श वक्ति वो है, जो नितांत निर्जन में भी क्रियाशिल रहता है, और अध्यतिक गतिसिल में भी संपून शान्ति का अनुभू करता है. किसी भी व्यक्ति के लिए एक बहुत बड़ी ख्षमता होती है, जब बहुत जादा विपरित परिस्थिती हो, तब भी एक्टिव रहना, ठक कर हार न मानना, बैलेंस रहना, ये सारी चीजें योग के माध्यम से हमारे जीवन में स्थान प्राप्त करती है, हमारे जीवन को बदल देती है, ताकत देती है, और इसलिए आपने भी देखा होगा, महसूस किया होगा, योग का साधक कभी संकट में धैर्य नहीं खोता है, योग का अर्थी है, समत्वम योग उच्चते, फर्थात, अनुकुलता, प्रतिकुलता, सभलता, विफलता, सूक, संकट, हर प्रस्थिती में, समाम रहने, अडिग रहने का नाम, उसी तो योग कहते हैं।